Hello everyone, this is Prince Gupta and you are watching me on Merit Yard. तो प्रीवियस लेक्चर में क्या चाहिए, हमने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था, linear equation in two variable. तो प्रीवियस लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि linear equation in two variable किस फॉर्म का होता है। तो मान लो कोई भी इक्वेशन जो क्या चाहिए ax plus by plus c equal to 0 का फॉर्म का हो तो उसे क्या चाहिए, linear equation in two variable बोलते थे। और प्रीवियस लेक्चर में ये भी देखे थे कि क्या चाहिए, कोई भी linear equation in one variable में हो, क्या चाहिए, कोई भी equation linear equation in one variable का फॉर्म है, जैसे x plus 5 equal to 0, तो इसको हम टू वेरिएबल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। जैसे देखो ये क्या चाहिए, वन वेरिएबल का फॉर्म में टू वेरिएबल में इसको कन्वर्ट करना हो तो क्या करते हैं, सिंपल, जैसे यहाँ पर क्या चाहिए, x एक वेरिएबल है, इसमें 0 इंटू वाई कर देते थे और प्लस 5 इक्वल टू 0, तो ये हमारा हो गया टू वेरिएबल का फॉर्म का। साथ ही साथ ये भी देखे थे कि कोई भी इक्वेशन है उसमें a का वैल्यू क्या होगा, कैसे फाइंड करते हैं, b का वैल्यू और c का वैल्यू, ये सब प्रीवियस लेक्चर में देख लिए थे। साथ ही साथ ये भी देख लिए थे कि सॉल्यूशन ऑफ linear equation किसे कहते हैं। जैसे मान लो क्या चाहिए, x plus y equal to 5 है, तो सॉल्यूशन ऑफ linear equation किसे कहते थे, तो सिंपल यहाँ पर x और y का क्या वैल्यू हो, क्या चाहिए कि LHS equal to RHS satisfy कर जाए। जैसे मान लो x बराबर अगर 3 रहे और y बराबर मान लो 2 रहे, तो देखो 3 प्लस 2 इक्वल टू 5 आ गया, यानी LHS equal to RHS satisfy कर गया। तो हम बोल सकते थे कि x बराबर 3 और x y बराबर 2 क्या होगा, तो इस linear equation का सॉल्यूशन होगा, ठीक ना। ये सब हम प्रीवियस लेक्चर में देख चुके थे। इस लेक्चर में हम सॉल्यूशन ऑफ linear equation का कुछ पार्ट बचा हुआ, जैसे हम देखो x plus y equal to 5 है, तो हम कैसे इसका सॉल्यूशन फाइंड करते हैं, साथ ही साथ इक्वेशन को हम ग्राफ पर रिप्रेजेंट करना सीखेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम सॉल्यूशन ऑफ linear equation कैसे फाइंड करते हैं ये जानते हैं। जैसे मान लो यही इक्वेशन है x plus y equal to 5, क्या है, x plus y equal to 5, और इसको क्या चाहिए, हमको सॉल्यूशन फाइंड करना है। सबसे पहले देखो कितने वेरिएबल्स के हैं, दो वेरिएबल के, और हम बताए हैं कि क्या चाहिए, अगर कोई भी इक्वेशन दो वेरिएबल का है तो उसका सॉल्यूशन क्या होता है, बहुत सारे होते हैं। अगर एक रहे तो उसका सॉल्यूशन ओनली वन होता है। जैसे मान लो x plus 5 जैसे ये है, इसका सॉल्यूशन हमेशा क्या चाहिए, एक ही आएगा, एक के अलावा और कुछ नहीं आएगा। एक नहीं मतलब एक कहने का मतलब एक नहीं, सॉल्यूशन एक आएगा। जैसे x का वैल्यू यहाँ पर -5 होगा, ठीक ना। तो इस प्रकार क्या चीज जो हमारा linear equation in one variable form का होता है उसका सॉल्यूशन ओनली वन होते हैं, और बाकी जो क्या चाहिए टू वेरिएबल्स वाले होते हैं उसको बहुत सारे होते हैं। तो सबसे पहले टू वेरिएबल्स वाले आते हैं, ठीक, x plus y equal to 5, इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है। तो सिंपल देखो सॉल्यूशन फाइंड करना है तो क्या करोगे, देखो यहाँ पर कितने वेरिएबल्स हैं, तो दो। तो सिंपल क्या करो, किसी एक वेरिएबल का क्या चाहिए वैल्यू ले लो। मान लो हम x बराबर ले लेते हैं, लेट x बराबर 1, और x बराबर 1 लेकर इसमें हम पुट करेंगे, ठीक। तो देखो 1 प्लस y equal to क्या हो जाएगा 5, then y का वैल्यू क्या हो जाएगा 5 माइनस 1, y का बराबर 4, then x बराबर 1 और y बराबर 4, हम कहेंगे क्या चाहिए कि इस इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा। तो इस प्रकार क्या चाहिए हम linear equation in two variable का सॉल्यूशन निकालते हैं। उसी प्रकार और निकालना हो तो सिंपल फिर से मानेंगे।
आपके हम x बराबर 2 ले लेते हैं, लेट x बराबर 2 और सिंपल क्या करेंगे इसमें पुट करेंगे तो 2 plus y equal to 5, then y बराबर क्या हो जाएगा तो 5 माइनस 2, y बराबर 3। तो इस प्रकार हम क्या चाहिए सॉल्यूशन फाइंड करते हैं। और फाइंड करना हो जैसे आपकी माइनस में लेते हैं, मान लो लेट x बराबर ले लेते हैं -1, क्या चाहिए -1, तो सिंपल क्या करेंगे इसमें पुट करेंगे तो -1 plus y equal to 5, तो y बराबर क्या हो जाएगा तो 5 इधर माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में y equal to 6। देखो simple LHS equal to RHS verify करके देखना चाहते हो तो आराम से कर सकते हो। जैसे यहाँ x बराबर 2 था और y बराबर 3, इसमें x बराबर कितना है -1 और y बराबर 6। देखो x और y का वैल्यू पुट करो तो 1 प्लस 4 5 आ जाएगा, LHS equal to RHS, तो हम सॉल्यूशन इसको बोल सकते हैं। फिर क्या चाहिए x बराबर 2 है और y बराबर 3, तो 2 प्लस 3 कितना 5, ये भी हमारा सॉल्यूशन होगा। फिर देखो -1 प्लस 6, -1 प्लस 6 5 आ जाएगा, यानी ये भी सॉल्यूशन होगा। तो इस प्रकार हम किसी भी linear equation in two variable form का होता है उसका सॉल्यूशन फाइंड करते हैं। अब देखो ये तो टू वेरिएबल का हो गया, अब जैसे वन वेरिएबल का होगा जैसे x plus 5, तो इसको कैसे फाइंड करेंगे, तो इसको करते हैं जैसे मान लो क्या चाहिए x plus 5 equal to 0, तो ये तो सिंपल है, क्या चाहिए इधर प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में x बराबर -5। और हम जानते हैं कि क्या चाहिए जो हमारा linear equation in one variable का फॉर्म का होता है उसका सॉल्यूशन ओनली वन होते हैं, ठीक ना। अब कहेगा कि देखो ये वन वेरिएबल का फॉर्म का है, इसको कहेगा कि टू वेरिएबल में कन्वर्ट करें then solution find करें। तो सिंपल क्या करेंगे इसको टू वेरिएबल में कन्वर्ट करने आता है, क्या चाहिए होता है x plus b y plus c equal to 0, यही होता है हमारा टू वेरिएबल का इक्वेशन। इसको कन्वर्ट करते हैं तो कैसे करते हैं, तो x y वाला वेरिएबल नहीं है तो उसको 0 इंटू वाई कर देंगे और प्लस 5 इक्वल टू 0 हो गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे सेम जैसे यहाँ पर x का पुट करते हैं यहाँ पर हम y का पुट करेंगे, ठीक। मान लो लेट y बराबर 1 लेते हैं, क्या चाहिए 1, तो x plus 0 into 1 और प्लस 5 इक्वल टू क्या हो जाएगा 0। अब x plus 0 into 1 कितना होता है 0 और प्लस 5 इक्वल टू 0। अब देखो x उधर जाएगा तो माइनस में, यानी x बराबर कितना आ गया -5, तो x बराबर -5 y बराबर 1, तो क्या हो जाएगा तो LHS RHS satisfy कर जाएगा। अगर मान लो प्रूव करके देखना है तो देख लो -5 है प्लस 0 इंटू 1 हो जाएगा और प्लस 5 इक्वल टू क्या चाहिए आना चाहिए 0, तो -5 प्लस 0 और प्लस 5 फाइनली क्या आ गया 0, यानी LHS equal to RHS। मान लो और निकालना हो तो क्या करेंगे अब क्या मान लो हम लेट x बराबर ले ले सॉरी y बराबर 2 ले लेते हैं, लेट y बराबर 2, तो सिंपल क्या करेंगे y बराबर 2 पुट करेंगे आपकी, तो 0 plus sorry x plus 0 into 2 plus 5 equal to 0, तो x plus 0 plus 5 equal to 0, x बराबर कितना हो गया -5।
इस प्रकार हम y का वैल्यू कुछ भी ले ले, x का वैल्यू ओनली एक ही आएगा, -5 -5 -5, क्योंकि क्या चाहिए जो हमारा वन वेरिएबल का फॉर्म का होता है उसका सॉल्यूशन ओनली वन होता है, और जो टू वेरिएबल का होता है उसका क्या चाहिए बहुत सारे होते हैं, ठीक ना। इस प्रकार हम solution of linear equation find करते हैं। अब देखो ये जो हमारे इक्वेशन जैसे x plus y equal to 5, x plus 5 equal to 0, इसको हम ग्राफ पर कैसे प्लॉट करते हैं ये अब देखेंगे, ठीक ना। तो इसको इरेज करते हैं और हेडिंग डालते हैं ग्राफ ऑफ linear Equation. तो सबसे पहले हम इसका ग्राफ बनाते हैं, ठीक। तो करेंगे x बराबर 1 है और y बराबर 3, तो क्या करेंगे x बराबर 1 लेंगे सबसे पहले, तो x बराबर 1, x बराबर 1 x axis पर, ठीक ना, x, x dash, y और y dash, ठीक, और y बराबर 3, तो याद रखो 1 यहाँ पर और 3 यहाँ पर, यहाँ पे हो जाएगा 1 3। अब x बराबर 2 लेना और y बराबर 2, तो x बराबर 2 यहाँ पर होगा और y बराबर 2 यहाँ पर होगा, ठीक हो गया। X बराबर 0 और y बराबर 4 करके x बराबर कितना लेना है 0 और y बराबर 4, यानी 0 4 यहाँ हो जाएगा। अब सिंपल देखो जो जो पॉइंट मिला उसको क्या चाहिए मिला दो, वही होगा हमारा इसका ग्राफ, ठीक ना। तो सिंपल देखो यहाँ पर हमको यहाँ मिला, यहाँ मिला, यहाँ मिला, तो सिंपल हम क्या करेंगे इस पॉइंट सभी पॉइंट्स को हम मिला देंगे, यही हमारा ग्राफ हो गया, ठीक। ये तो हुआ मान लो वैल्यू दिया रहेगा तब, मान लो कोई इक्वेशन का फॉर्म में दिया रहेगा, जैसे मान लो प्रीवियस क्वेश्चन में लिए थे क्या चाहिए x plus y equal to 5, then इसको हम कैसे करेंगे रिप्रेजेंट करेंगे। तो सिंपल देखो यहाँ पर क्या चाहिए हमको x और y का वैल्यू नहीं दिया हुआ है, तो सिंपल क्या करेंगे solution of linear equation find कर लेंगे। तो देखो सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, तो लेट x बराबर कोई वैल्यू मान लो 1, तो y का वैल्यू आ जाएगा, तो वो क्या चाहिए solution of linear equation. Let x बराबर 1, तो 1 प्लस y equal to क्या हो जाएगा 5, तो y बराबर क्या हो जाएगा तो 5 माइनस 1, तो y बराबर क्या हो गया 4, यानी x बराबर 1 और y बराबर 4 आ गया। एक क्या चाहिए एक सॉल्यूशन ये आ गया, और दो तीन कम से कम ले लो, लेट x बराबर मान लो 2 लेते हैं, क्या चाहिए 2, तो 2 प्लस y equal to क्या हो जाएगा 5, then y बराबर क्या हो जाएगा तो 5 माइनस 2, y बराबर क्या हो गया 3 हो गया ना। अब सिंपल यानी x बराबर क्या हो गया 2 और y बराबर 3। एक और ले लेते हैं, मान लो लेट x बराबर ले लेते हैं, क्या कहते हैं माइनस में ले लो, मान लो लेट x बराबर -1 ले लेते हैं, तो -1 और प्लस y equal to कितना हो जाएगा 5, तो y बराबर क्या हो जाएगा तो 5 प्लस 1 y बराबर हो गया 6, यानी x बराबर यहाँ पर -1 और y बराबर 6। तो सब देखो यहाँ पर x और y का वैल्यू पता है, x और y का वैल्यू पता है, x और y का वैल्यू पता है, ठीक। तो सिंपल क्या करेंगे x और y value के माध्यम से हम इसको यहाँ पर प्लॉट कर देंगे। सबसे पहले फर्स्ट में आते हैं, x बराबर 1 लेना और y बराबर 4, तो x1 y4 कहाँ होगा तो यहाँ पर होगा, हो गया। अब x बराबर 2 लेना है और y बराबर 3 लेना है, क्या लेना है x बराबर 2 और y बराबर 3, तो x बराबर 2 हमारा यहाँ पे हो गया और y बराबर 3 कहाँ होगा तो 3 होगा हमारा यहाँ पे, ठीक। और ये 6 है ना, x बराबर -1 और y बराबर 6 लेना है, तो x बराबर -1 और y बराबर 6, तो इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं, मान लो यहाँ पर 6, ठीक, तो -1 यहाँ पे 6 हो जाएगा, होगा। अब देखो जो हमको पॉइंट मिला उसको क्या कर देंगे हम, सिंपल मिला देंगे। क्या करेंगे, सिंपल मिला देंगे। तो चलो मिलाते हैं, ये पॉइंट ऐसे सब मिलेगा कुछ इस प्रकार ऐसे जाएगा। तो ये जो हमारा लाइन मिला यही होगा equation x plus y equal to 5 का ग्राफ, ठीक। सिंपल देखो अगर इस फॉर्म का है तो सबसे पहले solution of linear equation find कर लो, कम से कम 2-3 फाइंड कर लो, और उसके बाद, और हाँ एक और बात, जो हमारा linear equation in two variable का फॉर्म का होता है हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ग्राफ बनेगा, ठीक ना। इधर उधर मान लो अगर ऐसा बनता है ग्राफ तो ये हमारा गलत होगा, ठीक ना। हमेशा बनेगा तो ग्राफ क्या चाहिए, स्ट्रेट लाइन में, ठीक। तो ये तो हुआ क्या चाहिए, linear equation in two variable form का हो तब ऐसे ग्राफ बनाते हैं। मान लो जैसे linear equation in one variable का फॉर्म का हो, जैसे x plus 5 equal to 0, तो इसको कैसे ग्राफ बनाते हैं, ठीक। तो इसको अब बनाते हैं सिंपल, इसको भी ऐसे करेंगे। देखो अब क्या चाहिए, x plus 5 equal to 0 का ग्राफ बनाना है। तो सिंपल देखो इसमें क्या चाहिए, दोनों एक्सिस की जरूरत नहीं पड़ेगा, केवल एक एक्सिस पर भी इसका ग्राफ बन जाएगा। जैसे x plus 5 equal to कितना है, 0, तो x बराबर कितना होगा, तो प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो सिंपल क्या चाहिए, ये हमारा माइनस में आ गया, यही क्या चाहिए, यहीं पे ग्राफ ऐसा कुछ बन जाएगा। आप कहेंगे जैसे कि देखो x plus 5 equal to क्या चाहिए, 0 है, इसको टू वेरिएबल में कन्वर्ट करके तब ग्राफ बनाना है। तो देखो सिंपल क्या करेंगे, इसको टू वेरिएबल में कन्वर्ट करेंगे तो x plus क्या हो जाएगा, 0 into y plus 5 equal to 0। अब then क्या करेंगे, तो x और y का वैल्यू लेंगे और पुट करके सॉल्यूशन फाइंड कर लेंगे। करते हैं x और y, सबसे पहले लेट x बराबर सॉरी y बराबर मान लो 1, क्या चाहिए 1, तो x plus 0 into 1 plus 5 equal to 0 हो जाएगा, तो x बराबर क्या जाएगा -5, यानी x बराबर क्या चाहिए, सॉरी y बराबर 1 लिए तो x बराबर कितना आ गया -5। ठीक उसी प्रकार मान लो लेट x बराबर आपके ले लेते हैं 2, क्या चाहिए 2, तो क्या चाहिए हो जाएगा, तो x plus यहाँ पर y ना, x plus 0 into 2 plus y plus 5 equal to 0 हो जाएगा, x बराबर कितना आ गया -5। हमेशा कोई भी वैल्यू ले लो हमेशा क्या चाहिए सेम ही आएगा, क्योंकि क्या चाहिए linear equation in one variable का फॉर्म का है। अब क्या चाहिए y बराबर 1 और x बराबर -5, तो y बराबर 1 और x बराबर -5, यानी -5, 1 यहाँ पे हो गया। फिर क्या चाहिए x बराबर -5 y बराबर 2, तो x बराबर -5 y 2 यहाँ हो जाएगा। फिर क्या चाहिए x बराबर -5 और y बराबर 3 यहाँ पर हो जाएगा -5, 3। तो इस प्रकार देखो ये जो हमारा ग्राफ होगा सब पॉइंट यहाँ पर पॉइंट यहाँ पर पॉइंट और यहाँ पर पॉइंट सभी क्या करेंगे मिला देंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा ग्राफ हो जाएगा। कौन सा x plus 5 equal to 0 का ग्राफ, ठीक ना। इस इक्वेशन में क्या चाहिए ये हमारा ग्राफ हो जाएगा। इस प्रकार देखो जो हमारा linear equation in one variable का फॉर्म का होता है वो हमेशा क्या चाहिए एक्सिस के पैरेलल होता है। जैसे x plus 5 equal to 0 axis के पैरेलल, देखो ये क्या चाहिए पैरेलल है। मान लो अगर y plus 5 रहता तो क्या चाहिए x axis के पैरेलल हो जाता। इस प्रकार जो हमारा वन वेरिएबल का फॉर्म का होता है वो पैरेलल होता है और क्या चाहिए टू वेरिएबल का फॉर्म का होता है वो हमेशा स्ट्रेट होता है। अगर मान लो जैसे इस प्रकार ग्राफ आ जाए तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है ना। ये ऐसा ग्राफ कभी नहीं आएगा linear equation in two variable का फॉर्म का। तो इस प्रकार क्या चाहिए इस लेक्चर में हम क्या चाहिए सॉल्यूशन फाइंड करना सीखे। क्या चाहिए कोई भी मान लो जैसे linear equation in two variable का फॉर्म का हो या फिर वन वेरिएबल का फॉर्म का हो तो उसका क्या चाहिए सॉल्यूशन कैसे फाइंड करते हैं, साथ ही साथ linear equation in two variable और वन वेरिएबल को ग्राफ पर रिप्रेजेंट करना सीख गए। तो इस प्रकार क्या चाहिए हमारा linear equation in two variable chapter का इंट्रोडक्शन पार्ट पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। अगर किसी को डाउट है तो क्या चाहिए कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगले लेक्चर से हम एक्सरसाइज क्वेश्चन करेंगे, तब तक आप पढ़ते रहें। Thank you.